उसमें आजाएगा टी कर देते हैं जी सौर भे हमारा कर्चा या चाय का सौरी यह आपका आएगा डेबिट में चीक है एक्सपेंस आएगा डेबिट में अब मेरे पास मजीद कुछ फीस आ गई स्टुडेंस की पंदरा अजार पर चीक है जी अब मेरे पास मैंने कोई एकुपमेंट ले लिए या मतलब यह है कि आपका हाड़वेर में जो है वो एक्सपेंस हो गया मेरा कोई तीन अजार का चीक है जी यह एक छोटी सी शीट है अब हम इसको मैनेज करते हैं कि हमारे पास जब हमने स्टार्ट किया था क्या था और अब हमारे पास एंड में क्या बचेगा मज़ीद कुछ चीज़ें और डाल देते हैं इसमें ताकि मज़ीद आपको फार्मूला समझ में आ जाए बिल हम डाल देते हैं बिल एलेक्ट्रिसिटी जो कि आज कर वेसी ज़्यादा आता है बिल हमने जाल दिया जी चार अजार का ठीक है हमने मैंटेनेंस का काम किया किसी का तो उसके हमेरे पास पैसे जो है वो आ गए ना मैंटेनेंस के पैसे मतलब किसी को हमने आड़वेर का काम करके दिया किसी ओफिस वाले को हमने कोई ऐसा मैंटेनस का काम करके दिया तो उसके हमरे पास कुछ पैसे आ गए जी 5,000 के قریب ठीक है अब यहाँ पे देखें मैं जाऊऊंगा सबसे पहले ओपनिंग बैलेंस हमारे पास मजूद है मैं आया second sheet में क्योंके formula हमारा किस पर लगेगा जहां से हमारा काम शूरु हो रहा है जहां से हमारा काम शूरु हो रहा है ठीक है मैं क्या करूंगा इक्वल अब होता यह है कि आपनिंग बैलेंस के साथ डेबिट जो है वो माइनस होगा और क्रेडिट जो है वो पिलस होगा ठीक है तो एक्वल करने के बाद सबसे पहले मैं जाऊंगा किस पर अपनिंग बैलेंस के कहां पर जाऊंगा अपनिंग बैलेंस में अब मैं क्या करूंगा माइनस डेबिट मैं यहां से रखूंगा ठीक है जी बलके यहां से रखूंगा तो और पिलस क्रेड़ीड फर्मूले समझ में आ रहा है नजर आ रहा है सबको देखें मैं इंटर किया यह फार्मूला जो यह वह लग कर आ गया अब मुझे बार-बार फार्मूला लगाने की ज़रूरत नहीं है लेकिन इसको आप कॉपी-पेस्ट नहीं करोगे इसको आप करोगे ड्रे एक ड्रेक करने का तरीका यह है कि आप माउस ले आओगे यहां पर यह देखें ब्लैक का जो यह प्लस का साइन आ रहा है अब आप पकड़ के नीचे लाएंगे तो यह फार्मूला ड्रेग होता जाएगा ठीक है दूसरा तरीका कीबोर्ड का है वो भी आपको बताऊंगा इस दस हजार पर मौझूद थे दोहजार मेरे पास आ गया तो बारह हो गया तो ग्यारा नवे यह आपने सिर्फ एक बार फार्मूला लगा और सारी कल्कुलेशन आपको यहां पर उसने करके लिए दे दी कि आरा समझ में तो इस पार्मूला समझते हैं देखे मैं आपको पहले कहा कि आप इस चीज पर ना जाएं कि शीट के उपर क्या चल रहा है आप सिर्फ यह चीज जहन में रखें कि कौन सी चीज किस से प्लस हो रही है कौन सी चीज किस से माइनस हो रही है और बैलेस में क्या निकल रहा है ठीक है आपको अगर फार्मूला चेक करना है आप यहां प्रेस किया इक्वल प्रेस करने के बाद किवार्पासडरी बैलेंस मव्यूद है अगर आंगर उसको शामिल नहीं करते तो फार्मूलीला हमारा हुझा हो जाएगा क्योंकर वह करा Whatsiddag सभूंस पहले हम लेंगे बैलें सो किसको लेंगे बैलें с को बैलेंस के साथ माइनस होगा क्या माइनस होगा कि डेबिट माइनस होगा क्या माइनस होगा और क्या पिलस होगा क्रेडिट प्लेस होगा सिर्फ इतना करना है इंटर फार्मूला लग गया आपका अब आप यहां से या तो अगर आप कीबोर्ड के तुरू फार्मूला ड्रेग करते हैं तो आप शिफ्ट पकड़ के इसको रेंज दे दें कि कितना आपने नीचे ले जाना है ए अग ऐब चूका बटन आप प्रेस करेंगे तो आपको दिखा रहें के फार्मूला यह लगा हुआ है कंट्रोल के साथ इंटर प्रेस करेंगे तो फार्मूला आपका ट्रेग हो जाएगा एक तो माउस का तरीका बतायत आपको मैंने एक बगरfolg माउस आप डारेक्टली इसको फार्मूले को ड्रेग कर सकते हैं जी